Hello दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं हूं बच्चों प्रज्वल सिंह, आपका chemistry मेंटर। आपका बच्चों top ten classes पर स्वागत करता हूं। आज बच्चों हम क्या देखेंगे इस वीडियो में, क्रिस्टली और अक्रिस्टली ठोस में क्या अंतर है, क्रिस्टलाइन सॉलिड और आपका अमार्फस सॉलिड में बच्चों क्या डिफरेंस है। इसके बाद बच्चों देखेंगे विषमदैशिकता और बच्चों आपकी समदैशिकता क्या होती है। तो आइए स्टार्ट करें। तो सबसे पहले बच्चों हम आपका एक कॉलम बना लेते हैं। एक में बच्चों आपको लिखते हैं आपका क्रिस्टलीय ठोस। क्या बच्चों? क्रिस्टलीय ठोस। और एक में बच्चों लिखते हैं आपका हम अक्रिस्टलीय ठोस। एक बच्चों क्या क्रिस्टलीय ठोस और एक में क्या लिखेंगे बच्चों आपका अक्रिस्टलीय ठोस। तो बच्चों सबसे पहले कल के वीडियो में हमने चर्चा किया था, अगर कणों की व्यवस्था जो होगी, अगर बच्चों कणों की व्यवस्था अगर क्या होगी बच्चों आपकी नियमित मिले, अगर कणों की ज्यामितीय व्यवस्था क्या मिले बच्चों नियमित मिले, तो उसे हम क्या कहते हैं, क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। और यही कणों की व्यवस्था अगर आपको बच्चों अनियमित मिलना शुरू हो जाए, अनियमित मिलना शुरू हो जाए बच्चों, तो उसे हम क्या कहेंगे, अक्रिस्टलीय ठोस कहेंगे। जैसे बच्चों यहाँ देखिए, ए के बाद क्या आ रहा है बी, फिर ए, फिर बी, फिर ए, फिर बी, मतलब ये जो व्यवस्था है यह बच्चों क्या है आपका रेगुलर है। ये क्या है बच्चों आपका रेगुलर है। तो मतलब ये व्यवस्था बच्चों आपकी क्या है, नियमित है। और ये व्यवस्था क्या है बच्चों आपकी अनियमित है, क्योंकि ए के बाद बी, फिर बी, फिर बी, फिर ए, फिर बी, फिर ए, मतलब कणों की व्यवस्था, मतलब अब ये भी कणों की व्यवस्था अनियमित है, इरेगुलर है। मतलब आपका एक पॉइंट तो क्लियर हो गया बच्चों, यदि कण आपकी नियमित रूप से व्यवस्थित रहेंगे तो क्रिस्टलीय ठोस, और अनियमित बच्चों तो अक्रिस्टलीय ठोस। मतलब फर्स्ट पॉइंट क्रिस्टलीय ठोस है बच्चों, क्या क्रिस्टलीय ठोस में अवयवी कण, मतलब बच्चों परमाणु, अणु तथा आयन, परमाणु, अणु या आयन नियमित नियमित ज्यामिति व्यवस्था में व्यवस्था में व्यवस्थित होते हैं। मतलब बच्चों क्रिस्टलीय ठोस में अवयवी कण नियमित ज्यामितीय व्यवस्था में क्या होते हैं, व्यवस्थित होते हैं। लेकिन बच्चों अक्रिस्टलीय ठोस में क्या होते हैं, अनियमित होते हैं। क्या होते हैं बच्चों, अनियमित होते हैं। तो इसमें लिखिए आप फर्स्ट पॉइंट, अक्रिस्टलीय ठोस में अवयवी कण अनियमित अनियमित ज्यामितीय व्यवस्था में अनियमित ज्यामितीय व्यवस्था में व्यवस्थित रहते हैं। क्या बच्चों इतनी बातें आपको समझ में आई? ये क्या होंगे, नियमित होंगे, और ये क्या होंगे बच्चों आपके अनियमित होंगे। आपका बच्चों ए बी है, फिर ए बी है बच्चों, फिर क्या है आपकी ए बी है, यहाँ बच्चों बी ए है, फिर बी ए, फिर बी ए। एक व्यवस्था बच्चों आपके पास ये है, और एक व्यवस्था और आपका हम ड्रा कर रहे हैं बच्चों यहाँ पर A A A A A B A B B B A A B B A A A. एक व्यवस्था बच्चों आपके सामने ये है, ये नियमित और ये क्या है, अनियमित। अगर आप इसको हीट करेंगे, गर्म करेंगे तो बच्चों क्या होगा, अगर बच्चों आप इसको हीट करेंगे तो सबसे पहले एनर्जी इसको मिलेगी बच्चों, हीट इसको मिलेगी, तो ये इसको ट्रांसफ़र करेगा, फिर ये इसको ट्रांसफ़र कर सकता है, और ये बच्चों इसको कर सकता है, ये इसको भी कर सकता है, इसको भी कर सकता है, इसको भी कर सकता है। इस प्रकार से बच्चों आपकी हीट पूरे आपके क्रिस्टल में फैल जाएगी। और जब बच्चों यह हीट पूरे क्रिस्टल में फैल जाएगी तो आपका क्रिस्टल गलना स्टार्ट होगा। तब बच्चों आपका क्रिस्टल क्या, गलना स्टार्ट होगा। लेकिन इसमें क्या है बच्चों, देखिए बच्चों इसमें क्या नियमित व्यवस्था है, इसलिए आपका एक निश्चित ताप पर जाकर गलेगा। इसमें बच्चों जैसे आपने हीट किया तो ये टेम्परेचर पाया बच्चों, ये इसको देगा, ये इसको दिया, ये इसको दिया, यहाँ पर एक ज्यामितीय व्यवस्था इसे मिल गई। और जैसे ही बच्चों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो आपकी लघु परासी व्यवस्था है कणों की बच्चों एक मिल गई बच्चों, तो ये आपका क्या होगा, तुरंत आपका गल जाएगा। इसके बाद बच्चों ये गलना स्टार्ट होगा, ये बी गलेगा बच्चों, फिर बच्चों अगला गलेगा। इस प्रकार से आपका अक्रिस्टली ठोस क्या होता है बच्चों, गलता है। मतलब एक बात निकल के आई, क्रिस्टली ठोस एक निश्चित बिंदु पर गलेगा, अक्रिस्टली ठोस आपका बच्चों कभी यहाँ पर बच्चों सबसे पहले गल गया तो फिर आप हीट करेंगे, फिर टेम्परेचर देंगे तब बच्चों ये गलेगा, फिर और टेम्परेचर देंगे तो अगला गलेगा। मतलब कहने का इसका जो गलन बिंदु होगा बच्चों, गलनांक होगा, वह क्या होगा, इसका जो गलनांक होगा बच्चों क्या होगा, निश्चित होगा। और इसका जो गलनांक होगा बच्चों अनिश्चित होगा। तो यही चीज हम लिख ले बच्चों। क्या सेकेंड पॉइंट आपका, सेकेंड पॉइंट क्या कर रहा है बच्चों आपका, क्रिस्टलीय ठोस में, क्रिस्टलीय ठोस के गलनांक बिंदु निश्चित होते हैं। क्या होते हैं बच्चों, निश्चित होते हैं। जबकि अक्रिस्टलीय में बच्चों, अक्रिस्टलीय ठोस के गलनांक बिंदु अनिश्चित होते हैं। क्या बच्चों इतनी बातें आपको समझ में आई? इनका गलनांक बिंदु क्या होगा बच्चों, अनिश्चित होगा, और इनका क्या होगा बच्चों, निश्चित होगा। अच्छा ये बताइए बच्चों, यहाँ पर जो ए बी ए बी फिर ए बी फिर A B, B A B A फिर बी ए, मतलब ये कणों की व्यवस्था देखिए आपका बच्चों इसी प्रकार से आपके कणों की व्यवस्था बनती रहेगी आगे भी। मतलब ये कणों की व्यवस्था दीर्घ है बच्चों, एक बड़े लेवल पे है, है ना, बड़े लेवल पे, इसे हम क्या कहेंगे, दीर्घ परासी कहेंगे। क्या कहेंगे आपका, दीर्घ परासी। कणों की व्यवस्था हम क्या कहेंगे बच्चों, दीर्घ परासी। और जबकि बच्चों यहाँ पर जो कणों की व्यवस्था है, यहाँ पर बच्चों एक है, फिर यहाँ पे दूसरा है, फिर बच्चों यहाँ पर देखिए दूसरा है, फिर यहाँ पर बच्चों दूसरा है, तो यहाँ पर मतलब लघु है, लघु मतलब बच्चों कम। कणों की व्यवस्था यहाँ पर क्या है, लघु परासी है। तो तीसरी पॉइंट जो निकल के आई मेरे प्यारे बच्चों, वो क्या निकल के आई कि क्रिस्टलीय ठोस, क्रिस्टलीय ठोस में कणों की ज्यामितीय व्यवस्था, कणों की ज्यामितीय व्यवस्था दीर्घ परासी होती है। क्या होती है बच्चों? दीर्घ परासी होती है। और इसमें क्या होती है बच्चों? लघु परासी होती है। अक्रिस्टलीय ठोस में, अक्रिस्टलीय ठोस में कणों की व्यवस्था लघु परासी होती है। क्या होती है बच्चों? लघु परासी होती है। और बच्चों यहाँ पर और ध्यान दीजिए आप एक बात का, जैसे हमने यहाँ पर बनाया बच्चों, हम आपके एक कण दिखा रहे हैं, और बच्चों यहाँ पर भी एक हम आपके दिखा रहे हैं, एक व्यवस्था बच्चों आपका ये दिखा रहे हैं। चलिए मान लेते हैं बच्चों आपका ये तेज धारदार चाकू है, आइए इसे हम कट करें। अगर बच्चों आप इसे कट करेंगे तो आप क्या पाएंगे? एक प्लेन सतह पाएंगे बच्चों, एक प्लेन सतह पाएंगे। और यहाँ पे बच्चों ये हम कट करें तो बच्चों देखिए ये आपका जो है ये कट गया, इसकी सतह कैसी है बच्चों आपकी? ये देखिए बच्चों इसकी सतह इस प्रकार से है, और इसकी सतह बच्चों क्या आपकी इस प्रकार से बच्चों। तो क्या इसकी सतह क्या बच्चों समतल है और इसकी सतह बच्चों क्या है, ऊबड़ खाबड़ मतलब असमतल है। इसकी सतह बच्चों क्या है, असमतल है। इसकी सतह क्या आपकी समतल है। अच्छा ये बताइए बच्चों, अगर चमतल समतल सतह होगी तो ये क्या होगी, चिकनी होगी, एकदम प्लेन होगी बच्चों तो चिकनी होगी, और असमतल सतह होगी तो क्या खुरदरी होगी। क्या होगी बच्चों, खुरदरी होगी। तो एक बात निकल के आया बच्चों, यदि कणों की व्यवस्था नियमित होगी तो चाकू से, ये तेज धारदार चाकू से हम क्रिस्टल को कट करें तो जो सतह मिलेगी समतल मिलेगी और क्या मिलेगी, चिकनी मिलेगी। और यही बात यहाँ पर अगर बच्चों आपकी कणों की व्यवस्था अनियमित होगी, मतलब अगर आपका क्रिस्टल अक्रिस्टली होगा तो ये जो सतह मिलेगी असमतल और क्या मिलेगी बच्चों, खुरदरी मिलेगी। ये बातें क्लियर हुई तो आओ इसे हम लिख लेते हैं। क्या बच्चों, फोर्थ पॉइंट, क्रिस्टलीय ठोस को क्रिस्टलीय ठोस को तेज धारदार चाकू से काटने पर, तेज धारदार चाकू से काटने पर समतल तथा चिकनी सतह मिलती है। समतल सतह बच्चों क्या मिलती है, चिकनी सतह मिलती है। जबकि अक्रिस्टलीय ठोस में असमतल और बच्चों खुरदरी। क्या बच्चों, अक्रिस्टलीय ठोस को तेज धारदार चाकू से काटने पर असमतल तथा असमतल तथा खुरदरी सतह मिलती है। तो ये बच्चों आपके महत्वपूर्ण पॉइंट्स रहे, वन टू थ्री और फोर, वन टू थ्री और फोर। ये बच्चों कम से कम आप यहाँ से बच्चों दो पॉइंट्स तो हमेशा मेमोराइज रखिए, और चारों हैं तो बहुत ही ज़्यादा बड़े हैं बच्चों। आइए अब इसको हम क्लोज करते हैं। ये हो गया क्या बच्चों, क्रिस्टली और अक्रिस्टली ठोस में क्या बच्चों अंतर है, ये आपके सामने है। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो बच्चों आप इसे ले सकते हैं। अब बात करेंगे बच्चों विषमदैशिकता और समदैशिकता क्या होती है। क्या बच्चों विषमदैशिकता, एन आइसोट्रॉपिक, और बच्चों समदैशिकता आइसोट्रॉपिक प्रॉपर्टी क्या होती है। तो आइए बच्चों आपके जो क्रिस्टली ठोस होते हैं वो विषमदैशिकता का गुण दर्शाते हैं, और जो बच्चों आपकी अक्रिस्टली ठोस होते हैं वो क्या दर्शाते हैं, समदैशिकता का गुण दर्शाते हैं। तो यहाँ बच्चों एक पॉइंट और लिख ले रहे हैं हम आपका, क्या बच्चों एक पॉइंट और लिख ले रहे हैं आपका, पॉइंट नंबर फाइव, क्रिस्टली ठोस, क्रिस्टली ठोस विषमदैशिकता, विषमदैशिकता का गुण दर्शाते हैं, जबकि बच्चों अक्रिस्टली ठोस, क्या बच्चों अक्रिस्टली ठोस समदैशिकता का गुण दर्शाते हैं। अब बच्चों हम बात करेंगे आपकी समदैशिकता और विषमदैशिकता क्या होती है। आइए अब बच्चों हम ये आपका क्लोज करते हैं। विषमदैशिकता, विषमदैशिकता इन आइसोट्रॉपिक, इन Isotropic, anisotropic. अब बच्चों ये क्या होती है, आओ इसे हम समझते हैं। और एक तरफ बच्चों आपका लिख लेते हैं हम आपका यहाँ पर समदैशिकता, समदैशिकता मीनिंग बच्चों आइसोट्रॉपिक। जैसे बच्चों हमने आपके ये पार्टिकल्स बनाए, ये पार्टिकल्स बच्चों हम आपके रंगीन बना रहे हैं, और बच्चों अगला जो बना रहे हैं आपका हम डाट बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं बच्चों आपका, हम डाट बना रहे हैं। फिर बच्चों हम क्या बना रहे हैं आपका रंगीन, फिर बच्चों आपका क्या बना रहे हैं डाट। तो बच्चों यहाँ पर आप देखिए आपके कोई क्रिस्टल है जो रंगीन बाल से और डाट बाल से मिलकर बना है। अब बच्चों अगर हम ऊपर के डायरेक्शन में चलें, ऊपर के डायरेक्शन में देखें तो बच्चों क्या दिखाई पड़ रहा है, रंगीन बाल्स। ये बच्चों क्या है, रंगीन, फिर रंगीन, फिर रंगीन, फिर रंगीन और फिर रंगीन, dot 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 dot. तो मतलब एरो के एक तरफ रंगीन और एक तरफ बच्चों डाट। लेकिन अगर हम यही डायरेक्शन अपना चेंज करके ऐसे चले तो एक रंगीन एक डाट, एक रंगीन एक डाट, एक रंगीन एक डाट, एक रंगीन एक डाट। अगर ये डायरेक्शन चेंज करके बच्चों इस प्रकार से चले तो, इस प्रकार से देखें तो रंगीन डाट, डाट रंगीन, डाट रंगीन, डाट रंगीन। मतलब बच्चों ऐसे चलेंगे तो एक अलग व्यवस्था, अगर ऐसे चलेंगे तो अलग व्यवस्था।
मतलब कहने का अलग अलग दिशाओं में जो कणों की व्यवस्था है वो अलग अलग है, जिसके कारण बच्चों आपके क्रिस्टल का अपवर्तनांक, चालकता क्या होती है बच्चों, अलग अलग दिशाओं में भिन्न भिन्न होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, विषमदैशिकता कहते हैं। तो क्या बातें निकल के आई बच्चों, क्या बातें निकल के आई? क्रिस्टलीय ठोस में क्या बच्चों, क्रिस्टलीय ठोस में अलग अलग दिशाओं में, क्रिस्टलीय ठोस में अलग अलग दिशाओं में कणों की व्यवस्था, कणों की व्यवस्था अलग अलग होती है, जिसके कारण जिसके कारण अपवर्तनांक, चालकता आदि अलग अलग मिलती है। क्या बच्चों, अलग अलग मिलती है। इस गुण को इस गुण को विषमदैशिकता कहते हैं। तो ठीक है बच्चों, ये आपके लिए समदैशिकता और आपको समझाने के लिए ये रहा बच्चों। अब बात करेंगे अक्रिस्टलीय ठोस की। जैसे बच्चों आपका अक्रिस्टलीय ठोस बनाया, जैसे बच्चों आपका हम ये क्या बना रहे हैं, अक्रिस्टलीय ठोस बना रहे हैं। ये क्या बच्चों आपका अक्रिस्टलीय ठोस है। और अक्रिस्टलीय ठोस में बच्चों आप किसी भी डायरेक्शन में देखिए, चाहे ऊपर देखिए बच्चों, चाहे इधर देखिए बच्चों, जो कणों की व्यवस्था मिलेगी वो क्या मिलेगी बच्चों, हमेशा अनियमित मिलेगी। और अनियमित मिलने के कारण जो आपके अपवर्तनांक होते हैं, जो चालकता होती है बच्चों, वो अलग अलग दिशाओं में भी एक समान रहती है, जिसको हम समदैशिकता का गुण कहते हैं। तो क्या बात निकल के आई, अक्रिस्टलीय ठोस में सभी दिशाओं में, अक्रिस्टलीय ठोस में सभी दिशाओं में कणों की व्यवस्था अनियमित ही रहती है, जिसके कारण जिसके कारण अनियमित ही रहती है, जिसके कारण अपवर्तनांक अपवर्तनांक चालकता सभी दिशाओं में समान होती है, सभी दिशाओं में समान होती है, सभी दिशाओं में बच्चों क्या होती है, समान होती है।
इस गुण को समदैशिकता कहते हैं। तो ये बच्चों रहा आपका कि समदैशिकता क्या होता है बच्चों और विषमदैशिकता क्या होता है। और बच्चों क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस में हमने अंतर देख लिया। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप वीडियो को बच्चों लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को बच्चों आप सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद, जय भारत।